नई दिल्ली से खबर शामिल करते हैं, जहां पर भारत में एम्बुलेंस का किराया न होने पर एक शख्स अपनी 4 साल बच्ची की मैयत कंधे पर उठाकर 50 किलोमीटर दूर पैदल अपने घर जाने पर मजबूर हो गया। ये आलमनाक वाकया रियासती मध्य प्रदेश के जिला छतरपुर में 6 जून को पेश आया। ये मियाँ बीवी अपनी बच्ची, जिसका नाम राधा बताया गया है, को इलाज के लिए अपने गांव बक्सवाहा से 50 किलोमीटर दूर शहर दमोह के अस्पताल में लाई, मगर बच्ची जान बर न हो सकी। रिपोर्ट के मुताबिक दोपहर 2 बजे बच्ची की मौत वाक़या हुई और अस्पताल स्टाफ ने बच्चे की मैयत ले जाने के लिए एम्बुलेंस देने से इनकार कर दिया। निजी एम्बुलेंस लेने के लिए बच्चे के बाप लक्ष्मण अहिरवार के पास पैसे न थे, चनांचा उसने मैयत उठाकर अपने कंधे से लगाई और बीवी को लेकर पैदल चल दिया। लक्ष्मण का कहना था कि आधा सफर तय करने के बाद हमने फोन करके बक्सवाहा नगर पंचायत से भी एम्बुलेंस या कोई और गाड़ी भिजवाने की दरख्वास्त की, मगर वहां से भी कोई मुस्बत जवाब न आया और हम 50 किलोमीटर का सफर पैदल तय करके अपने गांव पहुंचे। लक्ष्मण ने बताया कि रास्ते में मियां बीवी बारी बारी अपनी बच्ची की मैयत उठाकर चलते रहे।